नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं pradeepsingh। चौधरी वीरेन्द्र सिंह, हरियाणा में जाटों में बड़ा नाम, सर छोटू राम के ग्रैंडसन। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ दिया और उनके साथ उनके बेटे ने भी छोड़ दिया जो हिसार से सांसद हैं। दोनों ने भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़कर फिर से कांग्रेस का दामन पकड़ लिया। उनके बेटे ने तो पहली बार और उन्होंने दूसरी बार। कांग्रेस से ही निकल कर आए थे। आपको याद होगा कि जब उनको लाया गया था भारतीय जनता पार्टी में तो बड़े गाजे बाजे के साथ लाया गया था। हरियाणा का बड़ा नाम थे और जाट समाज में उनका बड़ा सम्मान था। भारतीय जनता पार्टी के लिए वो एक बड़ी उपलब्धि थी। लेकिन देखिए, दो तरह के नेता होते हैं। एक काम वाले नेता होते हैं, काम वाले नेता उनको मानता हूं मैं जिनका अपना जनाधार होता है, और एक नाम वाले नेता होते हैं कि कभी जनाधार था और कभी उन्होंने काम किया था, इसलिए उनका नाम है, उनका या उनके परिवार का नाम है। तो चौधरी वीरेन्द्र सिंह जब भारतीय जनता पार्टी में आए तो वो नाम वाले ज़्यादा थे और काम वाले कम रह गए थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पास जाट समाज का कोई बड़ा नाम नहीं था, कोई बड़ा नेता नहीं था, इसलिए चौधरी वीरेन्द्र सिंह को लेकर लाए तो वो बड़ी उपलब्धि मानी गई। माना गया कि कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है और भारतीय जनता पार्टी को बड़ा फायदा होगा। पहली बात तो बिल्कुल सही साबित हुई, कांग्रेस के लिए बड़ा झटका था। कांग्रेस में उनकी उपेक्षा हो रही थी, उनको मुख्यमंत्री पद की दावेदारी से वंचित किया गया। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को दो दो बार मुख्यमंत्री बनाया गया, लेकिन उनके दावे को नकार दिया कांग्रेस पार्टी ने और वो एक तरह से अलग थलग से पड़ गए थे कांग्रेस पार्टी में। जब भारतीय जनता पार्टी उनको सम्मान सहित लेकर आई, उनको राज्यसभा में भेजा, उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह दी। 2019 के चुनाव से पहले उनका परिवारवाद जागा। उनका बेटा आईएएस अधिकारी था, उसने आईएएस से इस्तीफा दिया और वो चाहते थे कि बेटे को हिसार से लोकसभा का टिकट दिया जाए। पार्टी ने कहा कि हम लोकसभा का टिकट आपके बेटे को देने को तैयार हैं, लेकिन शर्त है, हमारी पार्टी में परिवारवाद इस तरह से नहीं चलता है। शर्त यह है कि आपको फिर केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ेगा और राज्यसभा से भी इस्तीफा देना पड़ेगा। बड़ी कोशिश के बाद चौधरी वीरेन्द्र सिंह इस बात के लिए माने, पहले तैयार नहीं हो रहे थे, फिर बड़ी कोशिश के बाद माने और उन्होंने कहा कि जो है वो मंत्रिमंडल से भी इस्तीफा देंगे और राज्यसभा से भी। बेटे को टिकट देने पर उन्होंने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया, लेकिन चुनाव का नतीजा आया और बेटा हिसार से लोकसभा की सीट जीत गया। वहाँ से दुष्यंत चौटाला को हराया था।
और जीतने के बाद जो है उन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा देने में हिला हवाले की। कई महीनों तक कोशिश करती रही पार्टी और वो मना करते रहे। आखिर में पार्टी का दबाव बढ़ा तो उन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा दिया। यानी एक परिवार से एक व्यक्ति होगा, ये नियम उस समय भारतीय जनता पार्टी में चल रहा था। इस नियम के चलते चौधरी वीरेंद्र सिंह को न केवल मंत्रिमंडल से हाथ धोना पड़ा, बल्कि राज्यसभा की सदस्यता से भी बेटे को लोकसभा सदस्य बनवाने के लिए। तो उनकी इच्छा तो पूरी हो गई बेटे को लेकर, लेकिन अपनी जो राजनीतिक महत्वाकांक्षा दबी हुई बची हुई थी वो पूरी नहीं हुई। तब से वो असंतुष्ट चल रहे थे। भारतीय जनता पार्टी को भी लग रहा था कि इतना कुछ देकर ले आए, लेकिन उसके बदले में पार्टी को मिला क्या। उनकी पहली परीक्षा थी चौधरी वीरेंद्र सिंह की, जब फरवरी 2016 में जाट आरक्षण का आंदोलन शुरू हुआ। बड़ा हिंसक आंदोलन था। जाट समाज के लोगों की मांग थी कि उनको पिछड़ा वर्ग में शामिल किया जाए और आरक्षण दिया जाए। इसके लिए जो है आंदोलन जो ने हिंसक रूप ले लिया। चौधरी वीरेंद्र सिंह जाट समाज के बड़े नेता थे। भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद थी या अपेक्षा भी थी कि वो जाट समाज के लोगों से बात करेंगे और इस आंदोलन को ख़त्म करने की, शांत कराने की कोशिश करेंगे, एक आपसी भाईचारा वैमनस्य ख़त्म करने की कोशिश और शांति स्थापित करने की कोशिश में वो हरियाणा सरकार की जो मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री बन चुके थे, वो उनकी सरकार की मदद करेंगे। लेकिन चौधरी वीरेंद्र सिंह उसमें कोई का महत्वपूर्ण भूमिका निभाने में नाकाम रहे। संकट के समय पार्टी के काम नहीं आए, इसलिए पार्टी का मोहभंग उनसे होना शुरू हो गया और उनको लगने लगा कि वो पार्टी में उपयोगी नहीं रह गए हैं और इसलिए उनके पास भी बार्गेनिंग पावर लगातार कम होती जा रही थी। 2016 के इस आंदोलन के बाद जब 2019 का लोकसभा चुनाव हुआ तो जाट समाज के लोग भारतीय जनता पार्टी से बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। जाट समाज के लोगों ने गांव-गांव, पंचायत-पंचायत घूमकर ये चुनाव प्रचार किया कि किसी को भी वोट दीजिए, जिसको मर्जी हो उसको वोट दीजिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दीजिए, भारतीय जनता पार्टी को हराइए। यहाँ फिर चौधरी वीरेंद्र सिंह की परीक्षा थी कि वो जाट समाज को भारतीय जनता पार्टी से जोड़े। पश्चिम उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में जाट समाज भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है, भारतीय जनता पार्टी को वोट देता है। हरियाणा में जो है ये स्थिति बने, इसी के लिए चौधरी वीरेंद्र सिंह को लाया गया था और ये उम्मीद थी कि वो अब इसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, लेकिन फिर वो इसमें नाकाम रहे। जाट समाज के लोगों ने 2019 के विधानसभा चुनाव में, याद रखिए लोकसभा चुनाव में उसी जाट समाज ने भारतीय जनता पार्टी को दिल खोलकर वोट दिया, लेकिन विधानसभा चुनाव में वोट नहीं दिया। उसका कारण ये, जाट समाज इस बात से आहत महसूस कर रहा है कि प्रदेश में सबसे ज़्यादा आबादी वाला समाज होने के बावजूद सत्ता उसके हाथ में नहीं है, सत्ता की बागडोर उसके हाथ में नहीं है। तो विधानसभा चुनाव का नतीजा आया तो बीजेपी बहुमत से थोड़ा पीछे रह गई।
तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो आकलन हुआ, जो विश्लेषण हुआ, उसमें ये समझ में आया 2014 और 2019 दोनों चुनाव भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में विधानसभा चुनाव की बात कर रहा हूँ, दोनों चुनाव भारतीय जनता पार्टी गैर जाट मतदाताओं के समर्थन के भरोसे जीती। अब भारतीय जनता पार्टी को लगने लगा कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा जाट समाज को अपने साथ लेने की कोशिश करेंगे तो जो गैर जाट समाज है, जिसके बूते उसकी दो दो बार सरकार बनी है, वो उससे छिटक जाएगा, नाराज़ हो जाएगा, तो उस सत्ता से बाहर जाना पड़ेगा। और लगातार कांग्रेस पार्टी की ये कोशिश थी कि इस लड़ाई को, ये जो फॉल्ट लाइन है, ये जो दरार है, उसको और चौड़ा किया जाए। भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा होने नहीं दिया। मनोहर लाल खट्टर को हटाने का दबाव पार्टी के अंदर से, बाहर से, जाट समाज की ओर से बढ़ता रहा, लेकिन पार्टी ने फैसला किया कि वो मनोहर लाल खट्टर को मुख्यमंत्री पद से नहीं हटाएगी और नहीं हटाया। उसका नतीजा ये हुआ कि जाट समाज के लोग तो भारतीय जनता पार्टी से हरियाणा में नहीं जुड़े, लेकिन फिर एक परीक्षा की घड़ी आई चौधरी वीरेंद्र सिंह के लिए, जब किसानों का तथाकथित आंदोलन हुआ। उसमें पंजाब और हरियाणा के जाट शामिल हुए। उस समय भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद थी कि चौधरी वीरेंद्र सिंह एक मध्यस्थ की भूमिका निभाएंगे और इस आंदोलन को ख़त्म कराने में और इस आंदोलन को सरकार के पक्ष में मोड़ने की कोशिश करेंगे। उसका हुआ उल्टा। चौधरी वीरेंद्र सिंह आंदोलनकारी नेताओं के पक्ष में बोलने लगे और अपनी ही पार्टी के खिलाफ बोलने लगे। पार्टी में इससे बड़ी निराशा हुई। पार्टी को लगा कि हम जिस उद्देश्य से उनको लेकर आए थे उनमें से कोई उद्देश्य पूरा नहीं हो रहा है। न तो हमें जाट समर्थन मिल रहा है, न जाटों की नाराज़गी कम हो रही है और न ही जाटों का गुस्सा जो है भारतीय जनता पार्टी के प्रति कम हो रहा है हरियाणा में। फिर एक और मौका आया, पहलवानों के आंदोलन का मौका आया। उस समय भी संकट में थी पार्टी। पार्टी के सामने संकट ये था कि वो इस उत्तर प्रदेश और हरियाणा के जो पहलवान संघ हैं उनकी लड़ाई में किसी एक पक्ष में खड़ी हुई नज़र ना आए, उसको दोनों पक्षों का समर्थन मिलता रहे। इसके लिए कोशिश हुई कि चौधरी वीरेंद्र सिंह इसमें एक भूमिका निभाएंगे ऐसी जिससे इस आंदोलन की धार को कुंद किया जा सके। लेकिन चौधरी वीरेंद्र सिंह आंदोलनकारी पहलवानों के साथ खड़े हो गए और पार्टी के खिलाफ बोलने लगे। पार्टी ने तब भी कुछ नहीं किया। चुनाव नज़दीक आ गए हैं लोकसभा के। चुनाव नज़दीक आ गए तो अब मामला फंसा हिसार की लोकसभा सीट का। पार्टी इस बार उनके बेटे को टिकट देने की स्थिति में नहीं थी। उसकी वजह यह है, हिसार का जो राजनीतिक समीकरण है वो बदल चुका है। कुलदीप बिश्नोई जो स्वर्गीय भजन लाल के बेटे हैं और हिसार जिनका गढ़ रहा है, उनके पिता का भी और कुलदीप बिश्नोई का भी, कुलदीप बिश्नोई भारतीय जनता पार्टी में आ गए तो हिसार में भारतीय जनता पार्टी की ताकत बढ़ गई और कुलदीप बिश्नोई इस बार हिसार से लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहते हैं।
उनके बेटे भव्य बिश्नोई हिसार से ही विधानसभा के सदस्य हैं। कुलदीप बिश्नोई ने इस्तीफा दिया विधानसभा से, तो उस जगह पर उन्होंने अपने बेटे को टिकट दिलवाया। उनका बेटा भी भारतीय जनता पार्टी में है और वो विधानसभा का सदस्य बना। तो अब हिसार की सीट चौधरी वीरेंद्र सिंह के बेटे बृजेंद्र सिंह को मिलना संभव नहीं था और चौधरी वीरेंद्र सिंह लगातार दबाव बना रहे थे पार्टी विरोधी बयान देकर कि पार्टी दबाव में आए और उनके बेटे को टिकट कमिट करे। पार्टी ने इस तरह के दबाव में आने से मना कर दिया और चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहे उनके लिए समस्या बढ़ती जा रही थी। बेटे को टिकट दिलाना पार्टी के हित से उनको ज़्यादा महत्वपूर्ण लगा, तो उन्होंने फैसला बेटे के पक्ष में किया, पार्टी के पक्ष में करने के बजाय। उन्होंने तय किया कि वो कांग्रेस पार्टी में वापस लौट कर जाएंगे। वो कांग्रेस पार्टी में दरअसल लौट कर जाना नहीं चाहते थे, वो अब जो है राजनीति से ही संन्यास लेना चाहते हैं। लेकिन जैसा मैंने शुरू में कहा कि दो तरह के लोग होते हैं, एक नाम वाले, एक काम वाले। तो आज के जो चौधरी वीरेंद्र सिंह हैं वो काम वाले नहीं रह गए हैं, नाम वाले रह गए हैं, ये उनको भी मालूम है। लेकिन कांग्रेस पार्टी को इस समय नाम वाले लोगों की ज़रूरत है। उनको मालूम है कि चौधरी वीरेंद्र सिंह के आने से कोई जाट वोटों पर कांग्रेस के पक्ष में बड़ा असर नहीं पड़ेगा। उनके पास जाट नेता के रूप में पहले से ही पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र मौजूद हैं, तो ऐसे में उनको चौधरी वीरेंद्र सिंह की जाट वोटों के लिए ज़रूरत नहीं थी। उनको ज़रूरत दो चीज़ों की थी। एक, साइकोलॉजिकल एडवांटेज के लिए कि भारतीय जनता पार्टी से कोई छोड़कर उनकी पार्टी में आ रहा है। लगातार खबरें आ रही हैं कि कांग्रेस छोड़कर लोग भाजपा में जा रहे हैं, कोई भाजपा छोड़कर भी कांग्रेस में आ रहा है, ये खबर एक। दूसरा, चौधरी वीरेंद्र सिंह का नाम। और तीसरा जो है कि भारतीय जनता पार्टी को झटका लगे, भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल खड़ी हो। ये तीन उद्देश्य थे कांग्रेस के, जिसके वजह से उन्होंने कहा कि आप पार्टी में आइए, बेटे को भी लाइए, उससे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन पार्टी का सदस्य आपको भी बनना पड़ेगा। चौधरी वीरेंद्र सिंह पुत्र मोह में ये भी करने के लिए तैयार हो गए। तो रविवार को उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता से, प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया और उनके बेटे ने भी प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया और उनके बेटे ने अपने आचरण में किसी तरह की मलिनता नहीं आने दी। उनके बेटे ने सोशल मीडिया पर पोस्ट डाली, उसमें कहा कि जो उन्हें मौका दिया काम करने का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने, उसके लिए वो आभारी हैं, लेकिन अब वो अब व्यक्तिगत कारणों से पार्टी से इस्तीफा दे रहे हैं और लोकसभा की सदस्यता से भी।
अब उम्मीद ये की जा रही कि कांग्रेस पार्टी हिसार से शायद उनको अपना उम्मीदवार बनाएगी। तो देखिए, पुत्र मोह की राजनीति क्या क्या कराती है। चौधरी वीरेंद्र सिंह को इस उम्र में कांग्रेस पार्टी में वापस जाना पड़ा ताकि अपने बेटे को लोकसभा का टिकट दिला सके। और मैं ये आपसे कह रहा हूँ, आज चुनाव के बारे में भविष्यवाणी नहीं करनी चाहिए, लेकिन उनका बेटा हिसार से लोकसभा चुनाव जीतेगा इसकी संभावना एक परसेंट से भी कम है। तो उनको न खुदा ही मिला, न विसाले सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे, वो हालत होगी। अगर उनका बेटा भाजपा में बना रहता तो आगे उसके लिए कुछ संभावना हो सकती थी, हो सकता है उसके लिए जो है विधानसभा चुनाव का रास्ता खुलता, लेकिन वो इतनी जल्दी में थे, उनको लग रहा था यही मौका है बार्गेन करने का, सौदेबाजी करने का, इस समय कांग्रेस में अगर चले जाएंगे तो लोकसभा का टिकट मिल जाएगा। लोकसभा का टिकट मिलना जीत की गारंटी नहीं है। आजकल जो परिस्थिति बनी हुई है उसमें भाजपा से लोकसभा का टिकट मिलना ज़्यादातर राज्यों में जीत की गारंटी है। ये बात चौधरी वीरेंद्र सिंह जैसा अनुभवी राजनेता अगर नहीं समझ पाया तो इसको पुत्र मोह या धृतराष्ट्र सिंड्रोम ही कह सकते हैं, इसके अलावा और क्या कह सकते हैं। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।